अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखनी के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आड़ करें मंगी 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 ओटने मंगी जल सुबह ओगे चल उट उटने हाले उटने मंगी क्या बेना यहां पर भी इतनी सुपा को क्यो उठा दिया यहां पर खुलर थोड़ी बनाना है नाना जी को छोड़ा है हाँ तुम तु रात को गयते अब आ रहे हो वो फ्लाइट लेट थी अभी सुभे वापस आया मुंगी तुम्हें यहां कोई तकलीफ तो नहीं हुई मुझे तो कोई तकलीफ नहीं और नीम भी बहुत अच्छा से लेकिन खेमी बेना को तकलीफ हुई वो मुझे नहीं पता नहीं खेमी कमजोर मत पढ़ना खेमी बेना आपको तकलीफ हुई बताओ ना तकलीफ कैसे होती है शम्बू मेरा इतना ख्याल करते है रात को भी मेरा समान खुद उटाकर यहां ले आए सफाई की खाना खिलाया मुझे उनका सौपा बहुत अच्छा लगता है कितना ख्याल करते हैं वो मेरा चलो अच्छा है मुगी तुम लोग इस घर के मेमान हो और मेमानों का ख्याल किस तरह से रखा जाता है यह शम्बू अच्छी तरह जानता है खासगर मेमान जब होने वाली पर पत्ती हो तो जब मैं वहां काओ में था तो तुम लोग में मेरा बहुत क्याल रखा था अब मेरी बाली गाओं में हब सजा काट रहे थे पर यहां यहां आप मालिक के बेटे हो छोटे मालिक मुंगी क्या छोटे मालिक किसी के दोस्त नहीं हो सकते किसी के हमदर्द नहीं हो सकते क्या हो किसी के तुमें कैसे भी चीज के ज़रत हो तो मुझे बता और इसे अपने दोस्त का ही कर समझना कद्धू पेना कद्धू बेटा यह तुम क्या कर रहे हो खाने लगा रहे हो तुझे मैंने कितनी बार कहा है इस घर को अपना घर समझा कर असुराल नहीं क्या मा मुझे वो कद्धू क्यों दिखाई नहीं दे रहे है जो मैं डियम्पी घर में देखती थी सुन मुझे तरी जैसे बहु नहीं बीटे चाहिए तेटली कुछ लाई हूँ देखी ही चाहिए आज से यह ओना यह पलू सब बन एक हफ्टे से देख रहे हूँ कद्धू बेहन लगडियों और मुझे मेरी कद्धू चाहिए बिंदी लगाओ चोटी रखो लेकिन पहनावा वही जो तुम दियम्पी घर पे रखती थी बच्पन से समझी यह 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 देखो तुमारे ले लेके आई हूँ पहन के बताओ कि अ कि मां का सब्सक्राइब कि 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 अब लग रहा है कि मेरे घर पर मेरी बेटी है कि कि पस पस अब रू मत अब मुझे यह मत कहना कि मुझे देखे तुझे सुबध़ा की याध आधा है कि मैं अपने रिष्टे को सास बहू कर रिष्टा नहीं बनाना चाहते हैं बल्के एक अच्छे दोस्त का रिष्टा बनाना चांती हूं तु जानती है सास बहु का रिष्टा बहुत पैचिता होता है कितनी मुश्कीले होती हैं इस रिष्टे में इसलिए मैंने सौच आ है कि हम अपने जिश्दे को एक अच्छे दोस्क रिष्ट पनाएं ओके माँ और हाँ, यह मामा क्या लगा रखा है कोई आगे बेचिनना हो ना तो मुझे मेगना भी बॉल सकती है मुझे अच्छा लगेगा मेरी उमर का अंदाजा नहीं होगा मुझे तो मा, यह जिस्ट इंपोसुबर मा फिर मा, सक्खी बोल मेरी सक्खी देख तो किसका बोल है लक्षमी यह स्वामान लेके मैं जोमने हो फिर से प्राइवेट नमबर से फोन यह है कौन और मुझे परिशान क्यों कर रहा है हलो हलो कौन बोल रहा है बोलते क्यों नहीं हलो कौन है यह फोन करते तो बोलता क्यों है अरे यह क्या कर रहा हूं लाओ यह मुझे दे दू ऐसा मत करो लाओ यह तो मेरा रोज का काम है खेमी और वैसे भी बेनबा को पता चलेगा कि मैंने यह काम नहीं किया तो खामकाद डाटेंगी बेनबा तो डाटेंगी जाय कोई बात हो या ना हो, उनकी तो अब आधत सी हो गई है, खेर, मैं अपना काम तुम्हें नी करने दे सकती, लाओ नहीं नहीं मैं कर लोगा, अब ऐसे भी बस होई गया है आती गंदगी पहलाने लगी ये तो करना कर दो करना कर दो कर दो कर दो है एए ने है यह आगा नस्तिफ पूट रही अपना तो पर भीन भाट जो ही कुछ हुआ है लो वो सुनने के नहीं देखने की चीजिए चल दिखाती हूँ तुझे तेरे बेन ने क्या गुल खिला है आज़ा बिल्ले क्या करिया चल तुझे तेरे बेन का पिक्चर दिखाती हूँ मार्निंग शो आज़ा बिनमागिर बात क्या है बात नहीं करामाथ है तेरे खेमी बेना की करामाथ दिखानी है तुझे आज़ा फिक्चर शुरू आओ आओ बैसा फेको तमासा देखो अरी तुम लोग खड़े क्यों हो गए बैठो बैठो पलंग के पीछे बैठे हो आओ ना पलंग के उपर बैठो खेमी बेना इसे अपने बाप का ही गर समझू है यहाँ पर जो चीज है ना बस हर चीज पर तुमारा हक है समझू यह जो संभू है ना यह भी वैसे हमारा नौकरी है क्या खेमी बेना यह गंदे काम करने से पहले दर्वाजा तो बं किया हो था लेकिन अच्छा किया जो इसने दर्वाजा खुला रखा तो मैं कैसे देख पाती और अगर मैं नहीं देखती तो संभू मारानी को कैसे दिखाती इसकी बेन का हमारे नौकर के साथ जो चल रहा है वो पिक्चर यह गलत है आप जैसे सोच रही है वो बिल्कुल गलत है चुप उल्टा चोर को तवाल को डाटे खुद तु गंदे काम कर रहे है उपर से मुझे बोल रही है पच्छला नावारा लड़की बस कीजिए देख आप में यह बड़ी पहना का अपमान कर रही है ओ ओ ओ ओ दो तीन बार तुझे मारा नी क्या बोल दिया भूल से मैंने अपने आपको मारा नी समझते लगी तू अरे अपमान उसका होता है जिसका पहले से कुछ मान हो यह जो आखे फाड़ फाड़ के मुझे दिखा रही है ना इससे अच्छा है दो चमाट अपने बेन को मार के पूछ ले इसके लिए उसे यहां लेक्या आई थी कि वो हमारे नोकर के साथ रंगर लिया मना केमी बेना इतनी जवानी फूट फूट के बाहरा आ रही थी ना को मुझे बता दिया होता कि संभू को तेरे ख़त पे भेज़ देती मैं हमारे गर में क्यों गंदगी फैला रही है क्यों कर रही है हमारा घर अपविच्छ विंबा अब बेना के बारे में बिना जाने कुछ भी कह रही है तो सब सूच रहे विसा कुछ निया है खुद मालिक नहीं खेमी बेना शंबुच के रिष्टे के लहां का है क्या सम्भू और तेरी बेना खेमी ये दोनों की शादी होने वाली है या बखवास कर रही है तू अरे डफोन पहले ही तेरे रूप में हमें एक छोटी जाती का रिष्टेदार मिला है वो कम था जो अब ये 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 हमारे टुकड़ों पे पल्ले वाला ये छोटी जाती का कीड़ा ये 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 हमारा रिष्टेदार बने का क। संभू, तुन्हे ये सोचा भी कैसे, तेरी हैसियत है कि तु मेरे नानुका का साडु बई बनेगा तु, तुन्हे सोचा कैसे ये से, बता, खीडे, बता कियो तुरू, क्या हुआ, क्यों बुलाया सबको, क्या बाते फूई, आपने सबको अचानक बुलाया ए, इलेरी, पुट, अंदर जाके खेल, चल, मुंगी, चलते है, बस थोड़ा ही खेल बचाए, एक कांटी लाल करने है, खेल फूरा करके चलते है ना, कहा ना, सुनाई निगेता, मुंगी, बेन बाने कहा ना, चाओ यांसे क्या बात किया है तरू, अरे बापुजी, जब आप बात सुनोगे, तो आपके पैरो तले की जमीन खी सक जाएगी, धरम राज इस घर से क्या गया, इन लोगों ने तो इस घर को अधर्म का अखाडा बना के रख लिया, अरे वो बुद्धा एंटवर गया, तो नानका ने तरस खाके इन लोगों को यहां रहने के लिए बुला लिया, और ये आते ही बच्चल हंती तो उतर आई, अप ते ही घर के नौकर के साथ मुख कला कर रही है, बस कीजे फोई, तुने मुझ से उची आवाज में बात की, हां, मुझ से, तरी फोई से, अरे हां मैं तो भूली तू का आप महिया वंशी रहा, मैंनो इस संतूरी के घर का नमक खाया है न तुने, और नमक हलाली के तो उतर ही आएगा तू, इस घर के लोगों को जाना है, मैंने, उनके संसकार को जाना है, मैंने, उनकी सोच को पैचाना है, मैंने, ये लोग अपने घर आये महमान के सामन इसलिए अलग खाना खाते हैं ये लोग कुछ सुखी रोटी और नमक खाते हैं और मेहमानों को अच्छा भोजन देते हैं ताकि घर की इस्ट ना जाए ये फटे पुराने कपड़े पहन लेंगे पर उससे उनके आत्मस सम्मान पे कभी कोई आच नियाएंगे गरीबी के बोच से कंदा जुख सकता है पर कभी ऐसा कोई काम नी करेगे कि इन्हें अपनी नजरे चुखानी पड़े वह इतेन वह बहुत बोल रहा है तू बहुत बो तीस में बस कीजिए मैंने कहा ना मैं खेमी के बारे में एक शब भी नहीं सुनना चुखानी पिछले तीन महिने से मैं जानता उसको महां रहा हूं मैं अच्छी तरह से जानता हूं खेमी को जबात आम जानने जी ला के Ermी के बारे में जो आप्षपद आपने कहा है बहुत कलत है अच्छा मैंने गलती की है मैंने और वह, व्hem जो कि अपर का थेखा उसीरा पर्ट कर आपने सोच हों मॉप कि का तो कि अपिल सकता है कि तुम मैं यह नहीं उनका कभी नहीं बूल सकता है कि तुमों इस या लेकिन भाइज है लेकिन मेरा भाइज नांका कभी और यह ब्लता वह कभी ने हां कर सकता, नहीं भूलाओं मैं एक हूई, मैं महिया वन्शी वह महिया वन्शी रहूंगा अरे तो कि ऐन एक छोटी जाती की लड़की की सर्वधारी क्यों कर रहा है, क्या रिष्ता है तेरा इसके साथ, रिष्टा उसके साथ है मेरा फुई है रिश्टा उस नमक का जिसका आप मज़ाग बनागें उस सम्मान का उस अपने पन का जो उन्होंने मुझे दिया जिंदगी के उस सचाई का जो मैंने उस परिवार के साथ रह कर सीखे पर ये आप बात कभी नहीं समझे होगे पर नहीं कभी समझ पाएंगे और उससे भी बड़ा रिश्टा है मेरा विश्वास का उसके साथ मुझे खेमी पर पूरा परस्ता है और मुझे भरोसा है अपने भाई पर वो ऐसा कभी नहीं कर सकता और अगर उसने इस रिश्टे के लिए हाग कर दी है न तो मैं ये रिश्टा कभी नहीं होने दूँगी ये मेरी जित है नानका जब तक वापस नहीं आठा ये दोनों एक छट के नीचे इस घर में नहीं रहेंगे और ये मेरा फिस्टा चांट हो जाता हूँ आंकों देखा कभी कभी गलत होता है और ये लोग यहीं रहेंगे क्योंकि दरमराशी चाह है और शंबू अपना पुर कि धर्राव देखा है और ये खेमी, यह सब क्या है? इस खोड़ी आदमू करते हैं घुण तक्याही है तक करते ही आदमू करते हैं दोड़ी आदमू करते हैं झाल झाल